असलाम अलेकुम दोस्तों आज मैं बहुत ही टेस्टी परोड़े की रेस्पी सेर करने वाली हूँ जो आपको और आपकी फैमिली को बहुत ही पसंद आएगी एक बार बनाने के बाद आप परोड़े ऐसे ही बनाना पसंद करेंगी बहुत ही टेस्टी बनती है तो चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लें और बैल आइकन प्रेस कर दें ताकि मेरा कोई वी लेटिस्ट वीडियो आपसे मिसना हो तो सबसे पहले मैंने हाँ धाई सो गिराम परोडे लिये हैं इन्हें हमने तीन से चार बार पानी से अच्छे से धोकर साफ कर लिया है क्योंकि ये थोड़ी से गंदे से होते हैं धूल वागारा लगी होती है अब हम इसके जो दौनों तरफ के किनारे हैं उन्हें कट कर और हम इसे इस तरह ऐसे गोल-गोल सलाइस में कट कर लेंगे आप चाहें तो अपनी मनपसंद सेप में भी कट कर सकते हैं लेकिन ऐसे सलाइस में ये सबजी कटती है तो बहुत ही खूब सूरत लगती है वैसे तो हमारे हाँ इसे परोड़े बोला जाता है और अलग-अलग पर इसे अलग-अलग नाम से भी बोलते हैं जैसे चटेल, केकसा, काकरोल, ककोड़ा आप क्या क्या बोलते हैं कमेंट करके जरूर बताएगा परोड़े सब्चियों में सबसे जदा ताकदवर होते हैं और ये सिर्फ बड़सात के मौसम में ही मिलता है जो कि हमारे हैल्थ के ल तो फ्रेंड जिस तरीके से मैं परोड़े बनाना बताऊंगी जिसको आप ये सबजी सर्ब कर देंगे आपकी तारीफ करते नहीं ठकेंगे और बार-बार बोलेंगे ऐसे ही बनाने के लिए अगर आप परोड़े खाते नहीं होंगे तो ये आपका फेवरेट होने बाला है इतना साधा टेस्टी बनता है तो चलिए यहां हम जल्दी से सारे परोड़े जो हैं वो कट कर लेते हैं तो यहां हमने सारे परोड़ों को एक नाइफ के हैल्फ से गोल-गोल कट कर लिया है तो अब हमने सबसे पहले एक कडाई ले ली है इसमें हमने एक टिबले स्पून ओ तो परोड को फ्राइब करना है और यह तोड़े से नमक डालेंगे तो यह तोड़े से सॉट हो जाएंगे करते हैं ने हम फ्राइब कर लेते हैं लाल मिर्ट का पाउडर हाप टेविल च्बड़ी पाउडर लिया है सारी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम इसमे मूद जाल देंगे तो पेश्ट बन चाता है और हमारी सबजी है बहुत ही ज़्यादा टेश्टी बनती है इससे और मसाले भी नहीं जलते हैं तो जब भी आप सबजी बनाए तो ऐसे ही मसालों को डालें तो यहां हमारे परोडे देख सकते हैं आप इनका कलरवी चेंज हो गया है और यह अच्छी से फ्राई हो गये हैं तो अब हम गैस का फिलिम बंद कर देंगे और इनने हम एक अलग बरतन में निकाल लेंगे अब हमने सेम कड़ाई में एक ट्यूरी स्पून ओइल डाला है और ओइल हमारा गरम हो गया है इसमें हम डाल देंगे कलॉजी तो यह कलॉजी है और यहां हमने थोड़ी से ली है कलॉजी बहुत जादा नहीं लेनी है नहीं तो हमारी सबजी जो है वो कड़ी भी हो जाएगी तो थोड़ी सी एट करनी है और अब हमने आ ली है। यहां हम अधों 5-6 चूछ ली थी इन्हें हमने बारी काट लिया थाlaim, और पहले हमने कलॉंजी भी पहले अब फिराई करना है तो यह देखिए अच्छे से हम इन्हें पहले मिक्स कर लेंगे और अब इसे फिराई कर लेंगे लाइट ब्राउन कलर का तो यहां आप देख सकते हैं हमारी प्याज का बड़ी ऐसा कलर आ गया है लाइट ब्राउन बहुत जादा डार्क नहीं करना था हमें बस ऐसा ही कलर चाहिए था तो अब हम इसमें डाल देंगे टू टेबिल स्पून अदरक लसन का पेश्ट और इसे भी हम एड़ कर देंगे प्याज के साथ और एक मिनट के लिए हम इसे बस इसी तरी तरीके से भून लेंगे प्याज के साथ में अब हमारा यहां अदरक लसन भी भून गया है तो अब हम इसमें एड़ कर देंगे जो हमने पेश्ट बना कर रखा था मसालों का तो हम इसमें मसाले एड़ कर देते हैं और अब हमेंसे मिक्स कर लेंगे तो ये देखिए गैस का फ्लिम लो कर लें और अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे क्योंकि जो बाउल है उसमें थोड़ा से मसाले जो है वो लगे रह गएते तो हमने पानी डाल कर इसमें सारे मसाले निकाल लिये हैं और इसमें हमने पानी डाल दिया है और अब हमारे मसाले जो हैं हमें बड़ी ऐसे भूनने हैं तो अभी हम इसमें स्वात के नुसा नमक एट कर देंगे नमक को हम एक बार मसाले के साथ मिक्स कर देते हैं और अब हम इसमें एट कर देते हैं हाफ टेवल स्पून सॉंफ का पाउडर इससे बहुती बड़ी असा टेस्ट आएगा जरूर डालिएगा और अब हम क्या करेंगे कि हमें मसालों को अच्छे से भूनने देना है तो हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे लो फ्लेम पर बहुती बड़ी असे हमारे मसाले भून जाते हैं तो यहां आप देख सकते हैं कि लो फ्लेम पर मैंने तीन से चार मिनट तक मसालों को अच्छे से भून लिया है तेल भी सेप्रिट हो गया है बड़ी असा मसाला भी भून गया है बहुती बड़ी असी खुजब आ रही है अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने फ्राई करके परोडे रखेते तो उसे हम डाल देंगे और मसालों के साथ अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है तो यह लिजिए यहां पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं मिक्स करने के बाद अभी हम इसमें थोड़ा सा पानि डालेंगे, बहुत ज़़ादा पानी नहीं डालना है, तो हम यहाँ थोड़ा सा पानी अओड कर देंगे, यविग अभी इससे हमें, पकाना है, क्योंकि अभी ये थोड़े से कच्छे हैं, तो अभी हमने इसमें पानी डाल दया है, और हम इसे cover कर देते हैं चार से पांच मिनट के लिए हम इसे पकाएंगे तो लगबग चार से पांच मिनट हमारे यहां हो गए हमने gas का flame low कर लिया था low flame पर इसे हमने पकाया है 5 मिनट तक और बीच बीच में मैंने इसे दो बार चेक किया था कि मसाले हमारे जल तो नहीं रहे हैं तो आप भी चेक कर लें ऐसा नहीं मैंने 5 मिनट बोला तो आप 5 मिनट के बाद ही देखे तो यहां हमारे परोडे हैं अच्छे से cook हो गए हैं अब हम gas का flame बंद कर देंगे और यह बिल्कुल ready हो गए है करने के लिए तो अब हम इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में तो चलिए इसे हम निकाल लेते हैं बहुत ही जादा टेश्टी बने हैं दोस्तों मैं आपको बता नहीं सकती इतनी बढ़िया सी खुसबू आ रही है इंसे तो आप इसे जरू ट्राइ करियेगा एक बार जिस तरह से मैंने बताई है बिल्कुल उसी तरीके से ट्राइ करियेगा आप देख सकते हैं देखने में कितनी जादा delicious लग रही है आप इसे पूरी के साथ या पराठे के साथ या फिर रोटी के साथ सर्भ कर सकते हैं बहुत ही tasty लगती है खाने में तो I'm sure आपको यह recipe पसंद आई होगी recipe पसंद आई हो तो वीडियो को like, share and subscribe जरूर करिएगा दोस्तों और comment करके मुझे जरूर बताईएगा कि आपको recipe कैसी लगी मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफिज